बालागाट नगर मुख्याले से 60 ग्राम पंचायद भरवेली एवं हीरापुर्किक ग्रामिडों के द्वारा विद्यूत विभाग पर लापरवाही का आरोप लगाया गया है जहां उन्होंने जिलप रसाशन से गोहार लगाते हुए कहा है कि विद्यूत विभाग अपनी ल में अचानक लाइट चली गए थी और सुबह जब लाइट आई तो इतना हाई बॉल्टेज था कि घरों की फ्रीज पंखे एवं टीवी शॉट सर्किट की वजह से चल गये जिससे ग्रामिडों का काफी नुकसान हुआ है इसके साथ ही ग्रामिडों का कहना है कि विद्यूत लगे हैं पर उन पर स्ट्रीट लाइट नहीं है विद्यूत विभाग से कई बार शिकायत की गई लेकिन विद्यूत विभाग के द्वारा किसी प्रकार का ध्यान नहीं दिया जा रहा है और नाहीं आकर लाइट सुधारी जा रही है जिसके चलते ग्रामिडों को काफी लग जाती जन हानी का बहुत बड़ा नुसकान हो जाता जो विद्यूत विभाग की घोर लापरवाई आज सामने निकल के आ रही है कि रातरी में अचानक तीन बजे लोगों कहां लाइट गोल हो जाती है अचानक जब लाइट आती तो कई लोगों के फ्रीज उड़ जाते शॉट सरकुट होता टीवी उड़ जाती है हमारे आमित्र खड़े हुए उनके यहां का टीवी खराब हो गया कुछ लोगों का फिस टैंक खराब हो गया तो मैं शासन प्रसासन से यही मांग करूंगा कि इस लापरवाई के और अपना ध्यान आकरशित करे और ग्राम में हो कड़ी कानूनी कारवाई की जाते हैं क्या हुआ रात में क्या है तीनक बजे करीब लाइट गोल हुई और लाइट आई नहीं और सुबह करीब 8 बजे क्या हुआ कि अचानक लाइट से ऐसा साथ सर्किट टाइप हो फाट से हुआ आवाज तो उसके बाद में फिर लाइट खराब हो गया और हमारे जो आजू-बाजू में मित्र लोग है उनके घर क्या फिरिज खराब हो गया काम नहीं कर रहा है तो यह घटना हुई जर्फ हमारे आप फिरीज उड़ गया है पावन में श्राव हुँ मैं अच्छा एक ऐसे उड़ा फिरीज आप क्या लाइट गो को सबस्क्राइब कीजिए और बेल आइकॉन दबाना ना भूलें